हेलो गाइज नमस्कार मैं आप लोके स्केल्टन स्वागत करता हूँ दोस्तो आज में बात करेंगे सर्दी खासी के बारे में दोस्तो अगर आपको सर्दी खासी से परसान है आपको सर्दी खासी रहता है या आप सर्दी खासी से परसान है या आपको बुखार है तो दोस्तो आप मेरे वीडियो आन तेक देखे, इस वीडियो में हम कुछ घरेलो टिपस बताएं के जिसके मदद से आपने सर्दी खासी के हमेशेक लिए खतम कर सकते हैं, आई जानते हैं सर्दी खासी के होता है, मौसम अपने साथ कई बदलाव लेकर आता है, जैसे कि सर्दी खासी और या खाई जाती है, लेकिन आप इन सब प्रिस्तानियों को बिना दवाई को भी ठिक कर सकते हैं, आपके किचन और घर में मौझूद चीजों से भी सर्दी खासी के इलाज हो सकते हैं, यहां जानेंगे पांच घरेलो उपाएं, जिनने फुलो करकर आप बदलते मोसम में सकते हैं, दोस्तों, अगर आप मेरे यह टिप्स के जानना चाहते हैं, तो मेरे वीडियो का लाइक किजिए, और मेरा चैनल को अब भी तक सब्सक्राइब नहीं किए, ज़रूर सब्सक्राइब करें, कि इस पर घरेलो टिप्स दिया जाता है, आई जानते हैं कौन चे टिप और सब्सक्राइब यह दोनों सबाना सुप पी सकते हैं, यह आपके सरीर में अपर रिस्प्रेटरी इंफेक्शन को कम करता है, अगर रिस्प्रेटरी एक वायरस इंफेक्शन है, जिसका सीधा असर नाक, गले, स्वासनरी, फेवडों में होता है, लो सोडियम सुप भी आप मीट को सुप पी सकते हैं, आप वो पीने से आपके रिस्पेटरी सिस्टम मजबूत होगा, और आपका सर्दी खासी हमेशा क्लिए खत्म हो जाएगा, यह एकदाम घरेलू है, नुसका है, एकदाम घरेलू इसका किसी परका का साइड फिक नहीं है, दोस्तों अगर अधरक को सर्दी खासी ठीक करने के लिए इस्तमाल में लाया जा रहा है, इसके साइंसे स्टेट्पिक सबूत भी है, कि यह कॉप और गले को अराम पहुचाता है, इसके लिए कच्छे अधरक के टुकडे को पानी में उबाल कर पिए, श्टेडी भी बताती है कि अधरक इम बाल कर उसके पिए, इससे आपको सर्दी खासी समस्ते बहुत ही चल्दी खतम हो जाएगा, दोस्तों अगर मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किये तो आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें कि इस पर घरेलू टिप्स और आजयोटिक टिप्स दिया जात सहद खासी दूर करने में काफी सहायक होता है, लेकिन एक साल से छोटे बच्चे को कभी भी सहद नहीं देना चाहिए, क्योंकि कई बार सहद में बेटू लिनम जिमाडू मौजूद होते हैं, जो बच्चे के लिए नुकसान देख होता है, ये जिमाडू सहद को गर्म करने सहद से भी नहीं मरते, दोस्तो अगर आपको सर्दी खासी है, तो सहद और निमू के आख सेवन करें, आपको सर्दी खासी एकदम ही खतम हो जाएंगे, गायब हो जाएंगे, इस टिप्स को अपना कर आप अपने सर्दी खासी को हमेसे कर ये भी खतम कर सकते हैं, और अपने respiratory system को मजबूत कर सकते हैं, दोस्तों ये एकदम घरेलू है, किसी परकार का side fact नहीं है, दोस्तों अकर मेरा वीडियो अच्छा लगता है, तो मेरा चैनल को subscribe जरूर करें, क्यांकि इस पर घरेलू और आर्जवेदिक टिप्स ही दिया जाता है, जिसका किसी परकार का side fact नहीं हो system, seasonal virus की वज़ा से नाक और गले में खुजली को भाप ठीक कर देती है, ये शर्दी को भी जल्दी ठीक कर देती है, लेकिन system लेते वक्त ध्यान रखे कि ज्यादा गरम पानी से भाप ना ले, इससे आप जल सकते हैं, आप चाहे तो hot shower भी ले सकते हैं, दोस्तों अगर आपक सकते हैं, पानी को भाप ले सकते हैं, जिससे आपको शर्दी खासी में बहुत ही आराम मिलेगी, ये बहुत ही जल्दिक आराम देता है, दोस्तों ये एकदम घरेल हुआ है, और आजवितिक है, जिसका किसी भी परकार कर साइड नहीं है, दोस्तों अगर मेरा वीडियो अच झाल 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 झाल झाल